किसान एक अल्टरनेटिव सोच रहे हैं कि यार गेहूं की फसल हमको अच्छा खासा पैसा देती है, मोटा पैसा देती है, तो उसका कोई अल्टरनेटिव हमको मिल नहीं रहा है। तो जो किसान गेहूं कंटिन्यू करते आ रहे हैं, अगर उनको फसल चक्र अपनाना है तो खैर आप चने की फसल तो लगा ही सकते हैं, लेकिन एक सेफ जोन में आप मकई की फसल लगा सकते हैं। अगर मक्का की फसल एक बार में फर्स्ट टाइम में अगर आप लगा रहे हैं तो इसका प्रोडक्शन जो है इस समय अगर देखा जाए तो इस समय जो मक्का का उत्पादन रहता है ये 50 से 60 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से रहता है। अगर इसका जो एवरेज अनुमान अगर उत्पादन देखा जाए तो 50 45 50 45 50 एक एवरेज जो इंसान रहता है वो भी निकाल सकता है, और जो अच्छी खेती करता है वो 55 से 60 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से निकाल सकता है। और ये उत्पादन हमने खुद ने भी निकाला है, 50 कुंटल 55 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से हमने खुद ने भी निकाला है। खैर अभी खैर गेहूँ की खेती करते हैं, लेकिन नेक्स्ट टाइम में आने वाले समय में थोड़ा सा चेंज तो करना पड़ेगा, फसल चक्र तो अपनाना पड़ेगा, क्योंकि एक फसल अगर आप बार बार कर रहे हो तो उसमें थोड़ा सा आपकी खेती को भी नुकसान होता है। तो इसलिए आप फसल चक्र अगर अपनाना चाहते हैं और आपके पास पानी पर्याप्त मात्रा में है और आप पानी चलवा सकते हैं तो आप बिल्कुल मक्का की फसल एक बार लगा सकते हैं। इससे दो तीन चीज़ के फ़ायदे होते हैं। एक तो मक्का की फसल आपका माइकोराइजा के जैसे काम करता है। माइकोराइजा कैसे काम करता है, जो फंगस रहते हैं उनको ख़त्म करता है और आपके पौधे को न्यूट्रिएंट वैल्यू देता है। पुराने समय में आप देखोगे कि किसी भी फसल के साथ मक्का को कॉम्बिनेशन में लिया जाता था। इसका यही फ़ायदा होता था कि आपकी जो फसलें हैं उसमें फंगस भी नहीं लगता था, वो दूसरी बात न्यूट्रिएंट भी अच्छी मात्रा में मिल जाता था। तो ये पुराने ज़माने में आप देखोगे, थोड़ी सी पुरानी पद्धति अगर भारतीय संस्कृति में थोड़ा सा पीछे जाओगे तो आप देखोगे मक्का की फसल को हर फसल के साथ में कॉम्बिनेशन के साथ में मिलाया जाता था, ताकि जो जड़ें हैं ये अच्छी तरीके से माइकोराइजा के जैसे काम करे। खैर अब नया ज़माना है तो कोई लगाना ही नहीं चाहता, क्योंकि सबको खरपतवार नाशक डालना है, हर्बिसाइड डालना है। तो एक बहुत अच्छा सोर्स है अगर आप गेहूं के अल्टरनेटिव के बारे में सोच रहे हैं तो। हमारे क्षेत्र में तो भाई पर्याप्त मात्रा में लगाई जाती है, तभी इससे लगाई जाती है और अच्छा उत्पादन भी मिलता है। अब अगर रेट की बात करें तो अगर आपके किस्मत सही रहे, दो हज़ार बाईस सौ का अगर रेट मिल गया तो आपको एक एकड़ में एक से एक लाख बीस हज़ार रुपये तक का अच्छा खासा प्रोडक्शन मिल सकता है, अच्छा खासा आपको मोटी इनकम मिल सकती है, जो कि गेहूं से भी आपको नहीं मिलेगी। ओवरऑल हमारे यहाँ क्या है, एक टेंडेंसी बनी हुई है कि अगर आप मक्का की फसल लगा रहे हैं तो मक्का के साथ में आपको गेहूँ तो मिल ही रहा है, गेहूँ का पैसा तो मिल ही रहा है, लेकिन दो कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से आपको मूंग का पैसा भी मिल रहा है मक्के की फसल में। तो ये सारी चीज़ें हैं, अगर आप गेहूं का अल्टरनेटिव में मक्का की फसल लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल लगा सकते हैं और इस समय उसका अच्छा खासा प्रोडक्शन मिलता है। लेकिन थोड़ा सा अगर ज़मीन आपकी बहुत ज़्यादा हल्की है तो उसमें ना ही लगाएं तो अच्छा है, क्योंकि ये देखिए ये भी हल्की ज़मीन है, लेकिन क्या है कि इसमें अभी जो पानी आया है इसने इसका पूरा जो लेवल है बराबर कर दिया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट कंडीशन थी, पानी अगर नहीं आता तो वो थोड़ा सा पानी कवर करना, उसके साथ में क्या हल्की मिट्टी है तो मिट्टी ज़्यादा कटती है।
तो ये जो पानी आया है, ये तो हमारे क्षेत्र के लिए बिल्कुल अमृत के समान है। बाकी भाई काफ़ी क्षेत्रों में किसानों का नुकसान भी हुआ है। तो हर एक की कहानी में हर एक व्यक्ति सही नहीं होता, किसी ना किसी कहानी में कोई ना कोई व्यक्ति विलन तो होता है। तो भाई किसी की कहानी में पानी विलन है तो किसी की कहानी में हीरो है, यही सब कुछ है। और मक्का की फसल अगर अगर अल्टरनेटिव के तौर पर लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं, बहुत अच्छा ऑप्शन है।